हे एवरीवन, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में, जिसमें हम बात करने वाले हैं पॉप कल्चर से जुड़े कुछ नए अपडेट्स के बारे में और कुछ नए रूमर्स के बारे में। जैसे Deadpool 3 की कुछ सेट इमेजेस हो गई है लीक और इसी मूवीज़ की कुछ नई कास्टिंग के बारे में। तो वीडियो के एंड तक बने रहें और बढ़ते हैं हमारी पहली न्यूज़ पर। जेम्स गन ने उनके आने वाली मूवी सुपरमैन लेगेसी के बारे में बात करते हुए ये बताया है कि सुपरमैन लेगेसी की स्क्रिप्ट जो है वो 99% कंप्लीट हो चुकी है और इस मूवी की शूटिंग अगले साल मार्च से शुरू हो जाएगी। और जेम्स गन ने अपने भाई शॉन गन को कास्ट कर लिया है अपने नए डीसीयू में। शॉन गन प्ले करेंगे मैक्सवेल लॉर्ड। हमने इस कैरेक्टर को वंडर वुमन 1984 में देखा था, जिसको प्ले किया था एक्टर पेड्रो पास्कल ने। और पेड्रो पास्कल से ही बात करें the last of us season two की, जिसकी रिलीज़ ईयर को कंफर्म कर दिया गया है। ये सीरीज़ का सीज़न टू रिलीज़ होगा 2025 में। और बात करें Kung fu panda 4 की, जो रिलीज़ होगी मार्च 2024 में। कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक इसका फर्स्ट ट्रेलर इसी मंथ में रिलीज़ हो सकता है। तो गाइस, आप Kung fu panda 4 के लिए कितने एक्साइटेड हैं, प्लीज़ मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। और गाइस, बात करें एक जापानीज़ मूवी जो कि हाल ही में रिलीज़ हुई है, गॉडजिला माइनस वन। सैडली ये मूवी इंडिया में रिलीज़ नहीं हुई है, लेकिन ये मूवी अब तक की हाईएस्ट रेटेड गॉडजिला मूवी बन चुकी है। लेकिन अब क्या ही कर सकते हैं जब ये मूवी इंडिया में रिलीज़ ही नहीं हुई है। हाँ, अगर फ्यूचर में ये किसी ओटीटी प्लेटफॉर्म पर आती है तो मैं इसे ज़रूर देखूंगा। और गाइस, मार्वल ने हल्क को प्ले करने वाले एक्टर मार्क रफेलो को कोई भी हल्क के फ्यूचर प्लान्स पर बात करने से बिल्कुल मना कर दिया है, यानी कि वो हल्क के फ्यूचर या कोई भी पोटेंशियल मूवी पर बात नहीं कर सकते। गाइस, हो सकता है मार्वल सीक्रेटली हल्क के कोई सोलो प्रोजेक्ट पर काम कर रहा है और मे बी ये हो सकता है World War Hulk. तो आपके इस बारे में क्या थॉट्स हैं, प्लीज़ मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। और गाइस, अब बात करते हैं Spiderman 4 पर। स्पाइडरमैन को प्ले करने वाले एक्टर टॉम हॉलैंड ने अपनी तरफ से ये स्टेटमेंट दी है कि अब वो इस कैरेक्टर में तभी रिटर्न करेंगे जब उन्हें स्टोरी इसके वर्थ इट लगेगी, यानी कि अब वो इस कैरेक्टर में तभी रिटर्न करेंगे जब उन्हें स्टोरी या इसकी स्क्रिप्ट पसंद आएगी। और कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक मार्वल Spiderman 4 के लिए कोई नए डायरेक्टर की तलाश में है और इस वक्त डायरेक्टर की लिस्ट में टॉप चॉइस पर हैं डायरेक्टर ड्रू गोडार्ड। और इससे पहले स्पाइडरमैन की ट्रिलॉजी को डायरेक्ट किया था जॉन वॉट्स ने। और गाइस, अब बात करते हैं आयरन मैन के रिटर्न पर। तो ये तो हम सभी जानते हैं कि फैंस आयरन मैन के रिटर्न के लिए कितने ज़्यादा एक्साइटेड हैं और काफ़ी लंबे टाइम से ये र्यूमर है कि रॉबर्ट डाउनी जूनियर का आयरन मैन रिटर्न करेगा सीक्रेट वॉर्स में। और इन्हीं सभी र्यूमर्स पर बात करते हुए केविन फाइगी ने यह बताया है कि मार्वल कभी भी रॉबर्ट डाउनी जूनियर के आयरन मैन को रेजरेक्ट नहीं करेगा, क्योंकि उस कैरेक्टर की अब एक लेगेसी कंप्लीट हो चुकी है और उस लेगेसी को एक प्रॉपर एंडिंग भी मिल चुकी है और वो मोमेंट हम सभी एमसीयू फैन के लिए एक इमोशनल मोमेंट था। तो गाइस, इन सब पर अब आपके क्या थॉट्स हैं, प्लीज़ मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए कि क्या मार्वल सही कर रहा है ये। और बढ़ते हैं हमारी अगली न्यूज़ पर। I am legend 2 के सीक्वल को कंफर्म कर दिया गया है।
और कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक इसकी स्क्रिप्ट रेडी है, बस डिस्कशन चल रही है माइकल बी जॉर्डन से, क्योंकि वो भी इस मूवी में होने वाले हैं। और गाइस अभी ब्राज़ील में सी सी एक्स पी इवेंट के दौरान एक हादसा हुआ। ड्यून टू के पैनल के दौरान जब सभी कास्ट स्टेज पर थे तो क्राउड में से किसी ने एक ऑब्जेक्ट फ्लोरेंस पग के ऊपर दे मारा। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, वो ऑब्जेक्ट उनके चेहरे पर आकर लगा। पता नहीं लोग ऐसा क्यों करते हैं, जबकि ये बहुत बुरी बात है। चलिए हम बढ़ते हैं हमारी अगली न्यूज़ पर। Deadpool 3 मूवी की सेट इमेज फिर से लीक हो गई हैं, जिसमें हमें मूवी को लेकर बहुत से स्पॉइलर मिल गए हैं, जिस पर हमारे रायन रेनॉल्ड्स ने रिएक्ट करते हुए Deadpool 3 की कुछ सेट इमेजेस को मॉडिफाइड करके रिलीज़ कर दिया, जो कि अभी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। और रायन रेनॉल्ड्स ने Deadpool 3 मूवी से ऑफिशियली इस फोटो को रिलीज़ किया, जिसमें उनके साथ हैं डॉग पूल। गाइस मैं तो आपको इतना कहूँगा कि प्लीज़ किसी भी सेट इमेज से दूर रहें, मूवी को अपने लिए स्पॉइल ना करें। Deadpool 3 हम सभी एमसीयू फैन के लिए बहुत बड़ी मूवी होने वाली है और इसमें हमें बहुत से कैमियोज और बहुत से कैरेक्टर दिखने वाले हैं। वो मज़ा, वो किक हमें तभी मिलेगा जब हम बड़ी स्क्रीन पर इन सबको देखें। और कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक डेफनी कीन को Deadpool 3 मूवी में कास्ट कर लिया गया है एज एक्स ट्वेंटी थ्री। लास्ट हमने इन्हें देखा था लोगन मूवी में और ऑफिशियली ये कंफर्म कर दिया गया है कि वेनेसा का कैरेक्टर Deadpool 3 मूवी में भी रिटर्न करेगा। I am pretty excited for this movie. तो गाइज़ यही थी आज की वीडियो। वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल पर सपोर्ट दिखाने के लिए सब्सक्राइब कर सकते हो। Have a nice day.